अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं टीथ वाइटनिंग के बारे में। आपके अगर काले या पीले दांत हैं तो उसको कैसे सफ़ेद करें, उसको कैसे चमकदार बनाएं। तो टीथ वाइटनिंग के बारे में हम आपको बताने वाले हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोगों को आपने देखा होगा कि उनके दांत जो है पीले और काले रहते हैं। पान मसाला गुटखा जो भी खाते हैं उसकी वजह से उनके जो है दांत काले पड़ गए हैं और उनमें बदबू भी आती है, मुंह से बदबू आती है और मसूड़ों में अब्सेस हो जाता है, मसूड़ों से भी पस आने लगता है, मवाद बहने लगता है। तो वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। आप जो है इस वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखें और जो चैनल पे नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। ऐसे लोग जो सुबह शाम ब्रश करते हैं तब भी उनके दांत पीले के पीले रहते हैं, उनमें कीड़े लग जाते हैं, मसूड़ों से बदबू आती है, पस बन जाता है उनमें। तो उनके लिए हमारे पास एक wheezal कंपनी का ये देख लीजिए टूथपेस्ट है, बहुत ही इफ़ेक्टिव है। सुबह शाम आपको खाना खाने के बाद इसको जो है पेस्ट को लगाना है और इससे अच्छी तरीके से कुल्ला करना है। हमारे पास जो होम्योपैथी की डेंटल क्रीम है, बहुत ही इफ़ेक्टिव क्रीम है, hekla lava मेडिसिन से बनाई गई है। तो ये उन मरीजों के लिए है जिनमें नोडोसिटीज़ हैं या डेंटल कैरीज हैं, दांतों में जो है गड्ढे हो जाते हैं, या जिनके दांतों में जो है कीड़े लग जाते हैं, या उनमें मसूड़ों में ब्लीडिंग होती है, मसूड़ों में सूजन आ जाती है, या फिर सेंसिटिविटी है, झंझनाहट है दांतों में, ठंडा गर्म का एहसास होना, ये सब तकलीफ़ें हैं, या दांत में दर्द होता है। अगर आप दांत को रिमूव कराए हैं ऑपरेशन के ज़रिए, उसको दांत निकलवा लिए हैं और दांतों में दर्द रहता है, मसूड़ों में सूजन आ जाती है और जबड़ों में भी दर्द होता है, खाना खाने वक्त जो है जबड़ों में दर्द होता है, आवाज़ें आती हैं, तो ये TMJ dysfunctions को भी क्योर करेगी। और जो हमारे जो दांतों में कालापन या पीलापन जो भी कीड़े लगे हैं उनको भी ये क्रीम जो है, ये आप देख सकते हैं, ये क्रीम, ये डेंटल क्रीम है, hekla lava, बहुत ही इफेक्टिव क्रीम है। और जिनके दांत में गड्ढे पड़ जाते हैं, डेंटल कैरीज हो जाता है, या जिनमें नेक्रोसिस हो जाती है, दांत जो है टूटने लगते हैं, धीरे धीरे करके दांतों में जो है कीड़े पड़ जाते हैं डेंटल कैरीज होने की वजह से, और दांतों से जो है मवाद बहता है, मसूड़ों से भी मवाद निकलता है, पस निकलते हैं, बदबू आती है, तो उनके लिए हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन जिसका नाम है hekla lava. ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। तो जो सुबह शाम ब्रश करते हैं तब भी उनके दांत काले ही रहते हैं, पीले रहते हैं, वाइट नहीं हो पाते हैं, सफ़ेद नहीं हो रहे हैं। सुबह शाम ब्रश करते रहते हैं लेकिन तब भी दांत जो है काले रहते हैं। इसको 10-10 बूंद लेना है, सुबह दोपहर शाम 3 टाइम तक इस्तेमाल करिए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Thanks for watching.